सर अगर मैं कहूं कि पवन सिंग जी के कैरियर का सबसे बड़ा गाना चोरी का है तो क्या आप विश्बास करोगे आपका जवाब आएगा नहीं सबसे पहले सर अगर इस गाने के बारे में बात करे जिस गाने का नाम है लॉली पॉप लागे लू तो सर यह पवन सिंग जी के कैरियर का सबसे बड़ा गाना है माने तो इनी गाना से पवन सिंग जी का केरियर सुरबात हुआ पवन सिंग जी को लोग पहचानने लगे पवन सिंग जी को फिल्मे मिलने लगे हाला कि ये गाना लगभग 10 से 12 साल पुराना है और अभी भी कहीं बसता है तो लगता है आज ही तो गाना रिलीज हुआ है ऐसा लगता है लेकिन सर बात करें वहीं कि ये गाना आखिर किसका है ये गाना कैसे कोपी है आखिर ये गाना कैसे चोड़ी का है तो सर मैं आपको बताते चलू कि एक गाना आया था गुड़ू डंगीला जी का आप सब स्क्रीन पे देख सकत और डेंजर पर डेंजर ये दोनों गाना सुन के देखिएगा और तब आप लोगों को समझ में आएगा कि गुड्डू रंगिला जी का ही गाना को देखकर इस गाने को लिखा गया है हाला कि सेम गाना मिल ला है इधर गुड्डू रंगिला जी का और ये लोलीपोप लागे लेकिन किस्मत देखिए ये सक्स नहीं बच पाया और पवन सिंग जी बच गया है खेर आप लोग अपना राय नीचे कोमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए फिर मिलते हैं कोई अगले बड़ा वीडियो के साथ तब तक के लिए मैं सोनू आप सभी को नमस्कार और हाँ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा